इसराइल हमास युद्ध के बीच इसराइली सेना दो मोर्चों पर युद्ध का सामना कर रही है एक तरफ जहां आईडियफ गाजा में हमास से जंग लड़ रही है वहीं उत्री इसराइल बॉर्डर पर लेबनान के अतंग की संगठन हिजबुला के साथ जंग का खत्रा बढ़ता जा रहा है क्योंकि जैसे जैसे आईडियफ गाजा में हमले तेज कर रही है वैसे वैसे हिजबुला भी उत्री इसराइल पर अपने हमले तेज कर रहा है लेकिन इन हमलों के बीच इसराइल लेबनान के बीच सीधे युद्ध का खत्रा बढ़ गया है और इसी कड़ी में कुछ जानकार इस खत्रे की चेतावनी पहले ही दे रहे हैं इसको लेकर इसराइल की पॉलिसी प्लैनिंग ब्यूरो की हैड डिजजा का कहना है कि हम ये समझते हैं कि यदि युद्ध नहीं होता है तो जो कुछ गाजा में हुआ वो दोबारा हो सकता है यानि कि 7 अक्टूबर 2023 जैसा हमास का हमला दोबारा हो सकता है दूसरी तरफ हम ये जानते हैं कि यदि युद्ध होता है तो वो बड़ा होगा और इस युद्ध में बड़ी संख्या में सैनिक और नागरिक मारे जाएंगे आपको बता दे कि उत्री इसराइल बॉर्डर के शेबा फार्म्स और गोलन हाइट्स में लगातार हिजबुला हमले कर रहा है और इसराइल ने हिजबुला से इन हमलों को रोकने के लिए कहा है इसराइल ने हिजबुला से उत्री इसराइल की लितानी नदी के आसपास से फोर्स हटाने के लिए कहा है बड़ी बात ये है कि इस इलाके से सिर्फ 30 किलोमीटर दूर पर संयुक्तराज की सेना बॉर्डर पर पेट्रोलिंग करती है लेकिन हिजगुला को लेकर इसराइल का कहना है कि अगर हमास के साथ संघर्ष विराम होता है तो भी उत्तरी बॉर्डर पर इसराइल के ऑपरेशन नहीं रुकेंगे इसको लेकर पिछले हफते ही इसराइल के रक्षा मंत्री यौव गेलेंट ने भी बड़ा बयान दिया था उन्होंने अपने बयान में कहा था कि गाजा संघर्ष विराम इसराइली सेना को उत्तर में ऑपरेशन चलाने के लिए रोक नहीं पाएगा कुछ जानकारों का ये भी कहना है कि अगर इसराइल का हमास के साथ सीजफायर होता है तो वो हिजबुला पर हमला करने के लिए लेबनान में घुस सकता है लेकिन हिजबुला के लिए ये युद्ध इतना आसान नहीं होगा क्योंकि अभी तक हिजबुला ने इसराइल के खिलाफ जितने भी युद्ध लड़े हैं वो सब ही युद्ध हारा है आपको बता दे कि 14 अगस 2006 को इसराइली सेना ने लेबनान पर हमला किया था और उस दोरान आईडियफ लेबनान के भीतर घुस गई थी और इस युद्ध में भी हिजबुला को काफी नुकसान हुआ था लेकिन बड़ा सवाल ये है कि अगर हिजबुला पर इसराइल हमला करता है तो क्या वो अपनी रक्षा कर पाएगा तो आपको बता दे कि एरान के इशारे पर ही हिजबुला लगातार इसराइल पर हमले कर रहा है या युँ कहें कि हिजबुला इसराइल के खिलाफ इरान का ही एक मुखोटा चहरा है इरान के शीर्स नितरत की तरफ से भी हिजबुला को इसराइल पर हमले तेज करने की छूट मिल चुकी है लेकिन इसके बावजूद भी अगर इसराइल और हिजबुला में युद्ध छ चड़ता है तो इरान के हत्यार इसराइल के खिलाफ काफी एहम साबित होंगे